स्वामी जी पिछली बार मेरी जग्यासा पूर्ण नहीं हो पाई उसी जग्यासा को में आगे बढ़ा रहा हूं कि बहुत से धर्म दर्शनों ने और मनोविज्यानिकों ने स्वयम ने तीन तरह के मन बताए हैं वो है चेतन मन दूसरा अवचेतन मन और तीसरा अचेतन मन और ये अब ये तीनों तरह के मन हैं और आप ग्याता द्रश्टा की बात करते हैं कि ग्याता द्रश्टा ही पूरे शरीर को संचालन करता है और तीनों तरह के मन भी इसी शरीर के अंदर है तो कृपया हमें बताएं इस तीनों तरह के मन के बारे में Art of Reason की क्या आफदार ना है सास्त्रों में और बेदान्त में और कहीं सारे दर्मों के अंदर भी ये तीन प्रकार के मन की बात किया है नॉर्मल लोग दो प्रकार के मन की बात जानते है जैंदर में बताया के ध्रव्य मन और भाव मन और आम जन्ता भी जानते हैं कि एक मन स्थूल है और दूसरा सुख्स्मा है यह दो मन को लोग जानते हैं, मगर तिसरे मन को नहीं जानते हैं, स्थूल मन, सुक्ष्म मन, और तिसरा है सुसुप्त मन, तो स्थूल मन क्या है, सुक्ष्म मन क्या है, और सुसुप्त मन क्या है, स्थूल मन का मनलब होता है, जो मन अपने आप विजार करता रहता है, इसमें हमारी स्वतंतता नहीं है, आते ही रहते हैं, जैसे रेकोर्ड किया है और प्ले होता है, ऐसे विचारों की सुंकला हर समय हम सोचे या न सोचे, ध्यान रखे या न रखे, विचार की परंपरा चालू रहती है, यह स्थूल मन है. दुसरा है सुक्ष्म मन, सुक्ष्म मन का नाम है द्रवी मन, और भाव मन है, सुरी, सुक्ष्म मन का मतलब होता है भाव मन, और स्थूल मन का मतलब है द्रवी मन, तो भाव मन क्या है, भाव मन का मतलब होता है चार्ज मन, चार्ज का मतलब होता है नए कर्मों को चार्ज करना, तो नए कर्मों को चार्ज करने के लिए भाव मन है, जैसा भाव वैसा भाव, जैसी मति वैसी गति, जैसा ग्यान वैसा मन, तो ये मन है, वो भाव मन है, वो जिवित मन है, जिवित का मतलब होता है, नए कर्मों चार्ज करने का पुर्शार्थ वाला, सक्ति वाला मन, वो होता है जो कुछ हम पिछले अवतार में विचारों के स्वरुप जो भाव की यह थे उसको समय समय पर उसको प्ले करना निकालना या तो बहना पानी की तड़ा तो यह दो मन तुप सब होता है जो व्यक्ति घार निंद्रा में चले जाती है या तो योग के माध्यम से भी स्थूल सरीर से वो मुक्त हो जाता है उनके अनुभव से उनके प्रभाव से उनके असरों से जब मुक्त हो जाता है तब तीसरा मन जो है सुसुप्त मन वो जागरत हो जाता है और वो कोई भी अवस्ता को अपनी सक्ति के मुताबित दिखा सकता है, या तो मन वचन काया से वो अलिप्त रह सकता है, या तो कोई सिध्धी या सक्ति भी प्राप्त करवा सकता है, तो यह जो सुसुप्त मन है, वो जागरत करने से हम भवतिक सिध्धी भी प्राप्त कर सकते हैं, औ स्थूल और सुक्ष्म दोनों मन इन एक्टिव होते हैं, तो इस सुसुप्त मन है, इसको अगर जागरत किया जाए, तो संसार में उसको तीसरा नेत्र भी बोलते हैं, तीसरा नेत्र, जो स्थूल या सुक्ष्म मन काम नहीं करता है, वो तीसरे नेत्र से काम होता है, उनको वो सक्तिसालि होता है पावर्फू होता है क्यूंकि स्थू और सुख्य मन वह तो cause and effect है, मगर जो सिवप्त मन है, अगर वह जागरित होता है, तो उसमें बहुत सारी सक्तिया उसमें होती है, तो कि इस लिए ये तीन प्रकार के जो मन है, वह सही मन है, वास्तों में मन है, ध्रव्य मन है, वो डिश्चार्ज मन है और सुक्ष्म मन है, वो सुसुप्त मन को हम जागरत करके सिद्धी सक्तिया भी प्राप्त कर सकते हैं, और आत्मा का आनंद जो है, वो आनंद संसार की मुक्ति संसार की भावनाओं के अभाव का आनंद भी हम प्राप्त कर सकते ह ये सुसुत मन से जागरत करके तो इसलिए इसको अतिंद्रिय भी बोलते हैं क्या बोलते हैं अतिंद्रिय अतिंद्रिय मन जो इंद्रिय से पर हैं लौकिक भावलाओं से पर हैं पाच इंद्रियों से पर हैं मनवचन काया से पर हैं संसारिक विचारों से पर हैं ऐसा जो सुस बर्सका है उनको जागरत करके